नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है मैं हूँ दम्भू सिंग आज मैं आपको अधर कार्ड में नाम बदलना डेटा बर्स बदलना और एड्रिस बदलना बताऊंगा दोस्तों आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बैल आइकॉन पर क्लिक कर लिजिए जिससे और भी अच्छी वीडियो आपको मेरी मिलती रहेंगी चलिए दोस्तों आपको मैं अधर काड़ अपडेट करना बताता हूं अधर काड़ सब्सक्राइब करेंगे इस प्रकार ओपन हो जाएगी अधर काड़ की अपन हो गई है यहां पर थोड़ा नीचे जाएंगे यहां नीचे लिखा है अपडेट एड्रेस इन यूर अधर काड़ नीचे लखा हुगा इसके अपडेट डेमोग्राफिक डाटा ओनलाइन जैंडर एड्रेस अंडर लेंगवेज ऑंलाइन चैंज करने के लिए यहां पर क्लिक करेंगे मैं फूर्शीट डू अबडेट आधर काड़ पेक्लिक करूंगा क्लिक करने वाइश प्रकार पेझ खिलेगा यहां पर अपना अधर कर नंबर डालेंगे बाहर हंको वाला और नीचे यहां पर यह capture code दिया है यह डालेंगे मैंने अधर का number डाल दिया capture code डाल दिया और send OTP पर क्लिक करेंगे क्लिक करने का इस पर कार page खुलेगा आँगा है यहां पर आप थोड़ा स्कूंग पर करेंगे यहां पर OTP डालेंगे आप अपडेट डाल लिखा हुआ इस पर क्लिक करेंगे तो इस परकार page खुलेगा यहां पर आपको तीन option दिये गया है change करने के लिए एक तो name change करने के लिए लिए data birth बदनने के लिए और address बदनने के लिए इक लिए लिए नेम को आप सिर्फ तीन भार change कर सकते हैं data byको इक बार कर सकते हैं और address को कई वार change कर सकते हैं और gender को भी आप एक बार चैंज कर सकते है मैं आपको लिए अपडेट वताता हूं और डेटा बचाना बता हूं और एड्रेस अट्रेस अपडेट करना बताता हूं इस सेलेक्ट करने के बाद यहां पर फूर सीड लिखा हुआ इस पर किलेक करेंगे ऐस प्रकार बेज गए यह 58 यहां पर वही बताया गया है कि नेमक को आप दो बार लायफ मे कमिनेक कर सकते हैं डेटा बर्थ को एक बार वो जेंडर को भी एक बार इस अपडेट करने के लिए आपको अपडेटिंग चार्ज लगेगा पचास रुपए नॉन रिफंडेवल है करेंगे और पर वोगत करेंगे और प्रिसेट करेंगे यहाँ पर प्रप्रिक के हुब चार्व नेंटे नेल पर सकते हैं और नीचे यहां पर आप government photo ID card कुलोप में डालें यहां पर कोई भी आप आप लातर आई लाएडिट लगा सकते हैं रासन कार्ड पासबोर्ड लगाने के बाद यहां सेलेक्ट्ट करने के बाद आप यहां पर upload document यहां पर प्लोट करेंगे कोन उसको पर दिख रही है नई डेटा बर्त यहां पर लेंगे आप कलेंडर बना हुआ यहां पर क्लिक करेंगे और यहां पर डेटर स्लेक्ट कर लेंगे मैंने online और ऑपनी शलेक्ट करूगा à नेक्सट्ड बतन फीछ अलए यहां पर करेंट्लिश बताया गया है नहीं अड्रेश इन्ट रेग में डालेंगे य। टो आदर्शना डालेंगे आटमेटिक यहां पर ब्हुट्टंमेटिक आ बनेख ओक न लाएगा और यहां पर टालूुघा मैं कुछ फोल डालेंगे यहां पर संध्र उपना पर सेलेट्ट करेंगे और अपने एसिट्र इसलेक्ट कर लैंगे करने का बाद नीचे जायेंगे यहां पर अब आपर कुछ भी डाल सकते हैं यहां पर आइडी नाम डाला है और आपने जो नहीं डाली वह दिख रहे हैं पर और आपने जो नहीं डाला हुए जाली हुए तर्म आपने हुगा है जुख पता एड़ेसी दाला हुगा वो दिख रहा है यहां पर और नीचे करेंगे यहां पर है पर आप डालेंगे और पर क्लिक करें चल जाये ओडाया डाब क्लिक करेंगे तो उटीच करेंगेац करेंगे आप सकते हैं या या कर सकते हैं आपको तीन दिये जाएंगे के बाद रेफरेंस नंबर मिलेगा आपको उसका अपना आदार कर सकते हैं दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और सेर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू दोस्तों